नमस्कार मंडळी, कशा आहात बेटा? मजेत ना? स्वस्थ राहा, मस्त राहा आणि सगळ्यात महत्त्वाचं बेटा अभ्यास करत राहा. मी तुम्हा सगळ्या लोकांचं स्वागत करत आहे India's biggest online as well as offline learning platform that is PhysicsWallah. आणि मी आहे तुमचा Physics टीचर अनिकेत सर. आणि आज आपण या लेक्चरमध्ये पाहणार आहोत electrostatic. So this is going to be our first lecture of electrostatic. ये लेक्चर बहुत ही basic रहेगा, बहुत ही इजी रहेगा, थोड़ा सा समझने की कोशिश करना, क्योंकि जैसे हमने मैकेनिक्स में देखा है बेटा, ऑब्जेक्ट को हम देख सकते हैं, जो भी ऑब्जेक्ट होता है जिसके भी ऊपर हम फोर्स लगाने की कोशिश करते हैं, जिसका भी हम वेलोसिटी कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं, वो सारी चीजें मुझे दिखाई देती है, तो उसे समझना मुझे इजी होता है। लेकिन जैसे ही मैं इस पार्ट की तरफ आने की कोशिश करता हूं, that is electrostatic magnetic fields, तो इस पार्ट में मुझे कुछ चीजें दिखाई नहीं देती। हाँ, वो अलग बात है, मैं उसे फील कर सकता हूं। अगर फील करना है बेटा तो आ जाओ, मैं एक वायर लेके आपके लिए खड़ा हूं यहाँ पे, तो आपको मैं फील करवा सकता हूं। क्या फील करवा सकता हूं? तो मैं यहाँ पे आपको करंट फील करवा सकता हूं। तो इस पर्टिकुलर चैप्टर में देखा जाए तो मुझे बहुत ही ध्यान से इस लेक्चर को देखना है, बहुत ही अच्छी तरह से इस लेक्चर को समझना है, उसके बाद मुझे इसका एप्लीकेशन करना है। अगर सीईटी पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए बेटा तो ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है। अगर अगले साल ट्वेल्थ के बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो बेटा ये चैप्टर उसके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो ट्वेल्थ में हम इलेक्ट्रोस्टैटिक पढ़ेंगे उसके लिए मुझे इलेवेंथ का इलेक्ट्रोस्टैटिक का फंडामेंटल या फिर मुझे उसके basic कॉन्सेप्ट बहुत ही अच्छी तरीके से पता होने चाहिए, तब जाके मुझे वो इलेक्ट्रोस्टैटिक वाला पार्ट समझ में आता है। अदरवाइज मुझे वो वाला चैप्टर पूरा ही जादू की तरह दिखाई देगा। क्या हो रहा है, कहां पे हो रहा है, किस तरह से हो रहा है, कुछ समझ में नहीं आएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि हमने ना कभी चार्ज देखा है, ना हमने कभी मूविंग चार्ज देखा है। ये सारी चीजें हम इमेजिन करते हैं बेटा। इलेक्ट्रिक फील्ड मैं महसूस कर सकता हूं लेकिन देख नहीं सकता। मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड का मुझे इफेक्ट दिखाई देता है लेकिन मुझे मैग्नेटिक फील्ड नहीं दिखाई देती। तो ऐसी बहुत सारी चीजें हैं इस चैप्टर में जो आप लोगों ने आज तक कभी देखा ही नहीं, लेकिन मुझे उसे स्टडी करना है, मुझे उसे समझना है। अगर competitive exam point of view से देखा जाए तो बेटा ये वही वाला चैप्टर है जिस चैप्टर में से टफ क्वेश्चन आते हैं, मैक्सिमम क्वेश्चन आते हैं।
अगर मैं NEET एग्जाम के बारे में बात करूं, JEE मेंस एग्जाम के बारे में बात करूं, JEE एडवांस एग्जाम के बारे में बात करूं, तो बेटा ये वही वाला चैप्टर है जहां से आपको टफ क्वेश्चन मिलेंगे और जहां पे आप लोगों का logical level along with the calculation level भी चेक किया जाएगा। ठीक है बेटा, तो ये चीज ध्यान में रखना, इस वीडियो को, इस चैप्टर के वीडियोस को अच्छी तरह से समझना। तो हम शुरू करते हैं आज की इस लेक्चर में हम क्या देखेंगे बेटा। तो आज की इस लेक्चर में हम ज्यादा कुछ नहीं देखने वाले, हम सिर्फ समझने की कोशिश करेंगे electric charge and properties of charge. Charge क्या होता है, उसके क्या प्रॉपर्टीज है, और हम इसके ऊपर कुछ न्यूमेरिकल्स भी सॉल्व करने की कोशिश करें। तो देखना बेटा, सबसे पहले हम इस पर्टिकुलर चैप्टर को समझने की कोशिश करते हैं जो कि इलेवेंथ में हमें कुछ पार्ट दिया गया है और ट्वेल्थ में हम आगे कुछ पार्ट पढ़ने वाले हैं according to the Maharashtra state board syllabus. लेकिन अगर आप सीबीएसई का सिलेबस फॉलो करोगे तो आपको ये वाला चैप्टर ट्वेल्थ में ही मिलेगा और वो सीक्वेंस से ही मिलेगा। क्या होता क्या है इलेक्ट्रोस्टैटिक, तो सबसे पहले मुझे यहां पे ये समझना है। देखना बेटा, एक चीज होती है जिसे कहा जाता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। अब इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म को स्टडी करना मतलब मुझे क्या स्टडी करना है वो भी समझ लो। तो सबसे पहले हम यहां पे बात करेंगे when charges are at rest, charges are at rest. जब चार्जेस मेरे रेस्ट पे होते हैं बेटा, वो किस तरह से बिहेव करते हैं, वो एक दूसरे के साथ किस तरह से इंटरैक्ट करते हैं, उनके ऊपर कौन से लॉज हम अप्लाई करते हैं। अगर मैं इसका स्टडी करने का कोशिश करता हूं तो उसे कहा जाता है बेटा इलेक्ट्रोस्टैटिक, उसे कहा जाएगा बेटा इलेक्ट्रोस्टैटिक। समझ लेना ये वाली चीज। इलेक्ट्रोस्टैटिक की क्या डेफिनेशन बन सकती है? इलेक्ट्रोस्टैटिक मतलब study of charges when the charges are at rest is called as electrostatic. ये हुआ एक पार्ट इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का। अब दूसरी चीज ये होती है, अगर मैं इन चार्जेस को कांस्टेंट वेलोसिटी दे दूं, ओके, तो सेकंड पार्ट रहेगा बेटा charges moving with constant velocity, charges moving with constant velocity. एक अगर कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ ये चार्जेस घूमने वाले, आगे बढ़ने वाले, तो उसको भी अलग तरीके से स्टडी किया जाता है। तो सबसे पहले इसमें हम स्टडी करेंगे बेटा करंट इलेक्ट्रिसिटी। सबसे पहले हम क्या स्टडी करेंगे बेटा? करंट इलेक्ट्रिसिटी, ठीक।
फिर से ये वाला चैप्टर दो टुकड़ों में बांटा गया है for the state board syllabus. Eleventh पे हम सीखेंगे बेटा electric current through the conductor और अगले साल हम सीखेंगे करंट इलेक्ट्रिसिटी। ओके, ये सीखने के बाद हम बेटा यहाँ पे मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म, तो अब हम यहाँ पे बात करेंगे बेटा मैग्नेटिज्म के बारे में। Magnetic field due to the electric current, magnetic field due to electric current. अब ये क्या चीज है? तो देखना, अगर ये चैप्टर मुझे समझना है magnetic field due to electric current, अब जब इलेक्ट्रिक करंट वायर वैसे फ्लो हो रहा है ना बेटा, तो वो सराउंडिंग में कुछ तो क्रिएट करता है। ये क्या क्रिएट करता है? तो ये क्रिएट करता है एक ऐसी फील्ड जो कि सिमिलर है जो मेरा बार मैग्नेट, आप लोगों ने देखा होगा बार मैग्नेट जिसके पास नॉर्थ और साउथ पोल होते हैं, तो उसी तरह से ये भी बिहेव करने की कोशिश करता है। तो अगर मुझे magnetic field due to the electric current समझना है, अगर मुझे magnetic field due to the electric current समझना है, तो मुझे यहाँ पे मैग्नेटिज्म समझना पड़ेगा। मुझे यहाँ पे बेटा मैग्नेटिज्म समझना पड़ेगा, मैग्नेटिज्म समझना पड़ेगा, मैग्नेटिक मटेरियल समझना पड़ेगा। ओके, मैग्नेटिज्म को समझेंगे, उसके बाद हम मैग्नेटिक मटेरियल को समझेंगे, फिर उसके बाद मैं ये वाला एरो यहाँ पे चेंज कर देता हूं बेटा। तो ये पढ़ने के बाद देखो, करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ने के बाद हम जाएंगे मैग्नेटिज्म जो इलेवेंथ में है, मैग्नेटिक फील्ड, अर्थ मैग्नेटिज्म, ये सारी चीजें हम वहां पे सीखने की कोशिश करेंगे। ओके, मैग्नेटिज्म सीखने के बाद हम जाएंगे बेटा magnetic field due to the electric current, और उसके बाद हम जाएंगे बेटा मैग्नेटिक मटेरियल के पास। जैसे ही मैंने ये सारी चीजें सीख ली, जैसे मैंने मैग्नेटिक मटेरियल सीख लिया, तो मैं आगे पढ़ने वाला हूं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्टर है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, जिसे कहा जाता है बेटा ईएमआई, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। घर में जो फैन चल रहा है बेटा, वो फैन क्या है? तो वो एक इंडक्शन मशीन है। ओके, पानी की मोटर है बेटा, वो क्या है? तो इंडक्शन मशीन है। तो ये सारी चीजें डे टू डे लाइफ में हम जो भी मशीन्स यूज कर रहे हैं ना, वो किस प्रिंसिपल के ऊपर बेस्ड है? तो वो बेस्ड है बेटा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के प्रिंसिपल के ऊपर। ओके, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन सीखने के बाद हम चलेंगे बेटा एसी सर्किट की तरफ। हम चलेंगे एसी सर्किट की तरफ। एसी सर्किट का मतलब क्या है? मेरे पास दो टाइप के सोर्स होते हैं, एक होता है डीसी सोर्स, एक होता है AC source. Now what is DC source?
For best example battery, mobile की बैटरी बेटा, जहाँ पे चार्जेस को स्टोर किया जाता है और उसे आगे यूज किया जाता है। और ये जो बैटरी मुझे करंट देती है ना बेटा, वो होती है, वो होता है डायरेक्ट करंट, इसीलिए उसे कहा जाता है, उसके रिगार्डिंग जो सर्किट होते हैं उसे कहा जाता है बेटा डीसी सर्किट। अब दूसरी चीज, घर में जो सप्लाई आ रहा है, अगर मैं Maharashtra state board, electricity state board के बा-, बारे में बात करूँ, that is Mahadiscom. Okay, Mahadiscom, Mahavitaran ज्याला मराठीमध्ये बोललं जातं, तो बेटा देखना महाडिस्कॉम हमें सप्लाई देता है घर में, बराबर मीटर के पास सप्लाई आ रहा है। वो जो सप्लाई आता है ना बेटा, उसकी फ्रीक्वेंसी होती है, फ्रीक्वेंसी होती है बेटा उसकी 50 हर्ट्ज, इंडिया में फ्रीक्वेंसी रहेगी 50 हर्ट्ज, ये चीज भी याद रखना। और उस सप्लाई को कहा जाता है AC supply, that is alternating current supply, क्योंकि वो हर आधे साइकिल में अपनी पोलैरिटी चेंज कर रहा है, इसीलिए उसे कहा जाता है एसी करंट। तो देखना ये सारी चीजें हम सीक्वेंस से पढ़ने वाले हैं। अब ये सब क्यों, किसकी वजह से आ रहा है बेटा? तो जब चार्जेस मेरे मूव कर रहे हैं विथ कांस्टेंट वेलोसिटी, जब चार्जेस मेरे मूव हो रहे हैं बेटा कांस्टेंट वेलोसिटी, और सबसे आखिर में हम पढ़ेंगे एक्सेलरेटेड चार्जेस, सबसे आगे हम पढ़ेंगे बेटा एक्सेलरेटेड चार्जेस। अब एक्सेलरेटेड चार्जेस की वजह से क्या होता है, तो एक्सेलरेटेड चार्जेस की वजह से मुझे यहाँ पे मिलता है बेटा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। यहाँ पे क्या मिलेगा बेटा मुझे? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। समझ लेना ये चीज। अब देखो हम इलेवेंथ में कौन से चैप्टर पढ़ने वाले हैं और ट्वेल्थ में हम कौन से चैप्टर पढ़ने वाले हैं, वो भी समझ लेते हैं। तो इलेवेंथ में देखना इलेक्ट्रोस्टैटिक हम, मैं कहूँगा थर्टी परसेंट मैं यहाँ पे पढ़ने वाला हूँ इलेवेंथ में, ठीक, और ट्वेल्थ में बेटा मैं इसका सेवेंटी परसेंट पोर्शन पढ़ने वाला हूँ। ओके, सिमिलरली करंट इलेक्ट्रिसिटी देखा जाए तो बेटा हम यहाँ पे ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट इलेवेंथ में पढ़ेंगे, फिफ्टी परसेंट ट्वेल्थ में पढ़ेंगे। Okay, magnetic field due to electric current हम इलेवेंथ में नहीं पढ़ने वाले, ये चैप्टर पूरा का पूरा ट्वेल्थ में है हंड्रेड परसेंट, ये हंड्रेड परसेंट ट्वेल्थ में पढ़ेंगे। मैग्नेटिज्म, मैग्नेटिज्म जो है बेटा, मैग्नेटिज्म जो है वो हम इलेवेंथ में पढ़ने वाले हैं, बहुत ही basic चैप्टर है, ये पढ़ेंगे हम इलेवेंथ में। मैग्नेटिक मटेरियल, मैग्नेटिक मटेरियल हम ट्वेल्थ में पढ़ेंगे बेटा, मैग्नेटिक मटेरियल हंड्रेड परसेंट हम ट्वेल्थ में ही पढ़ने वाले हैं। Similarly electromagnetic induction, AC circuit भी हम ट्वेल्थ में ही पढ़ेंगे। ये दो चैप्टर हम ट्वेल्थ में ही पढ़ेंगे।
ओके, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, ये वाला चैप्टर हम बेटा पढ़ने वाले हैं इलेवेंथ में। ये वाला चैप्टर हम पढ़ने वाले बेटा इलेवेंथ में, ये हंड्रेड परसेंट इलेवेंथ में ही पढ़ेंगे। अब देखना थोड़ा सा सीक्वेंसिंग मेरे हिसाब से, ये मेरे हिसाब से मुझे यहाँ पे अच्छा नहीं लगता, क्योंकि हम बहुत कुछ आधी आधी चीजें हम इलेवेंथ में सीखने वाले हैं, जिसको हम आगे जाके को रिलेट करने की कोशिश करते हैं ट्वेल्थ में, जो कि बहुत ही डिफिकल्ट होता है। समझ में आ रहा है? लेकिन हमें अपने सिलेबस को ही फॉलो करना है। सिलेबस में जिस तरह से हमें दिया गया है हम उसी हिसाब से ही चले। अब देखना बेटा, अगर मैं इन सब का वेटेज समझने की कोशिश करूं सीईटी एग्जाम में, सीईटी एग्जाम में इलेक्ट्रोस्टैटिक का अगर मैं वेटेज समझने की कोशिश करूं, तो ये जो इलेक्ट्रोस्टैटिक है ना इलेवेंथ और ट्वेल्थ का मिला के, तो ये ऑलमोस्ट पाँच क्वेश्चन इसके ऊपर आते हैं, ऑलमोस्ट फाइव क्वेश्चंस इसके ऊपर आएँगे। उसके बाद करंट इलेक्ट्रिसिटी देखा जाए तो दो या तीन क्वेश्चन के आसपास इसके ऊपर आएँगे। Magnetic field due to electric current, इसके ऊपर दो मैं यहाँ पे लिख सकता हूं, कभी-कभी तीन भी आते हैं, कभी-कभी चार भी आते हैं, डिपेंड करता है सेशन के ऊपर, आपका सेशन कौन सा है, किस दिन है, किस वक्त है। लेकिन एवरेज हम कैलकुलेट करने की कोशिश करें तो दो क्वेश्चन तो इसके ऊपर बनते ही है। सिमिलरली मैग्नेटिक मटेरियल के ऊपर दो क्वेश्चन, सिमिलरली मैग्नेटिक मटेरियल के ऊपर दो क्वेश्चन। अब देखना, अब मैं क्या करूँगा, मैग्नेटिज्म के ऊपर एक क्वेश्चन। वैसे देखा जाए तो ये सीईटी में है नहीं, इलेवेंथ का जो मैग्नेटिज्म वाला चैप्टर है वो सीईटी में है नहीं, लेकिन इसके कुछ कॉन्सेप्ट मुझे यहाँ पे यूज करने होते हैं मैग्नेटिक फील्ड में, इसीलिए मैं इसको एक मार्क यहाँ पे दे रहा हूं। ठीक, आगे बढ़ेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स और एसी सर्किट। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के ऊपर ऑलमोस्ट तीन क्वेश्चन आते हैं और एसी सर्किट के ऊपर ऑलमोस्ट दो क्वेश्चन, एसी सर्किट के ऊपर ऑलमोस्ट दो क्वेश्चन। तो देखना बेटा ये कितना हो रहा है, five plus three eight, eight plus three eleven, eleven plus two thirteen, thirteen plus two fifteen, fifteen plus three eighteen. तो ऑलमोस्ट देखा जाए तो इसके ऊपर आउट ऑफ फिफ्टी बीस क्वेश्चन तो इस पर्टिकुलर पार्ट के ऊपर बनते। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को समझना है। बहुत सारे लोगों को बाकी चैप्टर समझ में आते हैं, लेकिन जैसे ही ये वाला पार्ट शुरू होता है ना तो बत्ती गुल होती है। बत्ती गुल क्यों? क्योंकि वो सारी चीजें वो विजुअलाइज नहीं कर पाते, वो सारी थ्योरी वो समझ नहीं पाते। यहाँ पे बेटा देखना, मुझे एप्लीकेशन करना है, किस चीज का एप्लीकेशन करना है, तो मैथमेटिकल मेथड्स, स्केलार, वेक्टर। सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं यहाँ पे वेक्टर को यूज करने की कोशिश करूँगा। दूसरी चीज, जैसे ही मैं मैग्नेटिज्म में जाने की कोशिश करता हूँ बेटा, डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन आता है। ओके, तो वो भी आप लोगों को अच्छी तरह से इस साल ही करना है। What is integration, differentiation, इसका ऑलरेडी लेक्चर हो चुका है।
तो उसे अच्छी तरह से समझ लेना, क्योंकि ये आगे जाके आपको तकलीफ देने वाला है। अगर आप इस साल ही मैथमेटिकल मेथड्स ये वाला चैप्टर बहुत अच्छी तरह से करते हो तो अगले साल में Physics आप लोगों को बिल्कुल भी तकलीफ नहीं देने वाला। मैं पहले ही बोल रहा हूं, अगर आप लोगों ने वो वाला लेक्चर मिस किया है बेटा तो सबसे पहले बाकी सारी चीजें साइड में रखना, उस लेक्चर को देखना, वेक्टर कैलकुलेशन देखना, इंटीग्रेशन कैलकुलेशन देखना, डिफरेंशिएशन कैलकुलेशन देखना। ठीक, एसी सर्किट, अगर मैं एसी सर्किट के बारे में बात करूं तो ये बेटा पूरा का पूरा इंटीग्रेशन बेस्ड है। ओके, तो मुझे क्या चाहिए, अगर मुझे ये चैप्टर समझना है, अगर मुझे अगले साल का इसका अगला पार्ट समझना है, तो बेटा मुझे मैथमेटिकल मेथड्स आना चाहिए, मतलब आना चाहिए। यहां पे कोई भी दो ऑप्शंस है नहीं, आपके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन है। वो क्या ऑप्शन है बेटा? तो आपको मैथमेटिकल मेथड्स आना ही चाहिए। अगर आप लोगों ने वो वाले लेक्चर्स मिस किए हैं due to the difficulty level, अगर आपको लगता है कि बाबा ये बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है, हम ये नहीं देखेंगे, बेटा ये गलती दोबारा मत करना, जाना उसे देखना, देखने के बाद ही आप लोगों को ये वाले चैप्टर्स समझ में आएंगे। तो बेटा देखना, ये तो था इंट्रोडक्शन इस लेक्चर का। अब हम आगे बढ़ते हैं, अब हम यहाँ पे बात करने की कोशिश करेंगे regarding the electric charges. Okay, हम यहाँ पे electric charges के बारे में बात करने की कोशिश करेंगे। अब क्या होता है इलेक्ट्रिक चार्ज? जैसे ही मैं ये वाला क्वेश्चन पूछता हूं तो आप लोग बोलते हैं कि sir positive charge and negative charge. बेटा मैंने आप लोगों से ये वाला क्वेश्चन पूछा ही नहीं है, टाइप ऑफ Charges नहीं। मेरा क्वेश्चन ये है, what is electric charge? Positive and negative charge is the answer of types of charges. लेकिन मैंने ये वाला पूछा ही नहीं है। मैंने क्या पूछा है आपसे? What is electric charge? तो बेटा इलेक्ट्रिक चार्ज क्या होता है? ये किसी भी मटेरियल का फंडामेंटल एट्रीब्यूट होता है, याद रखना। फंडामेंटल एट्रीब्यूट या फिर फंडामेंटल प्रॉपर्टी, फंडामेंटल एट्रीब्यूट या फिर फंडामेंटल प्रॉपर्टी किसकी? किसी भी मटेरियल की। ठीक है, अब इसका करना क्या है हमें? हाँ चलो कि इसके पास वो वाली प्रॉपर्टी, वो वाला एट्रीब्यूट है, लेकिन ये हमें किसके बारे में बताता है? ये हमें बताता है बेटा इंटरैक्शन के बारे में। ये जो दूसरे सिमिलर टाइप ऑफ मटेरियल के साथ इंटरैक्ट करने की कोशिश कर रहा है ना, समझ में आ रहा है? What is electric charge? It is a fundamental attribute of material by virtue of which it tries to interact with other similar type of material, with other similar type of material. तो देखना बेटा, ये वाला डेफिनेशन है इलेक्ट्रिक चार्ज का। इलेक्ट्रिक चार्ज का डेफिनेशन क्या है? तो ये फंडामेंटल एट्रीब्यूट है किसी भी मटेरियल का, by virtue of which it tries to interact with other similar type of a material is called as electric charge. And depending on the interaction, depending on the interaction, electric charge is classified as, electric charge is classified into two types, is classified into two types. कौन सा है बेटा वो दो टाइप? तो अब हम बोल सकते हैं कि एक होता है पॉजिटिव चार्ज और दूसरा होता है बेटा negative charge. That is positive charge and negative charge, positive and negative charge. तो बेटा मेरे पास चार्ज के दो टाइप है, एक होता है पॉजिटिव चार्ज और दूसरा होता है नेगेटिव चार्ज। ठीक है, अब ये इंटरैक्शन, सर ये क्या मामला है कि ये क्या है, what is this interaction? तो समझ लेना ये जो इंटरैक्शन है ना बेटा, अगर मैं यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज रख दूँ और यहाँ पे भी पॉजिटिव चार्ज रख दूँ तो ये क्या करेंगे बेटा, ये क्या करेंगे, इंटरैक्ट करने की कोशिश करेंगे। अब ये इंटरैक्शन मुझे कैसे समझ में आता है? अगर ये वाला चार्ज इसको लात मार रहा है और ये वाला भी चार्ज इसको लात मार रहा है, इसका मतलब क्या है बेटा, तो ये क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को रिपेल कर रहे हैं। ये क्या कर रहे हैं बेटा, एक दूसरे को रिपेल कर रहे हैं। अगर पॉजिटिव चार्ज के साथ पॉजिटिव चार्ज रख दूँ तो मुझे क्या मिलेगा, इन दोनों के बीच में एक इंटरैक्शन मिलेगा, that is nothing but the repulsion. इन दोनों के बीच में इंटरैक्शन मिलेगा बेटा, that is nothing but the repulsion. Similarly अगर मैं नेगेटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज रख दूँ तो बेटा यहाँ पे भी मुझे मिल जाएगा रिपल्शन, यहाँ पे भी क्या मिल जाएगा बेटा, मुझे मिल जाएगा रिपल्शन। ओके ठीक, अगर मैं यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज रख दूँ, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज रख दूँ, तो अब मुझे समझ में आएगा कि ये इंटरैक्ट कर रहे हैं, ये एक दूसरे को खींचने की कोशिश कर रहे हैं, ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या मिलेगा बेटा मुझे, यहाँ पे मिलेगा बेटा मुझे अट्रैक्शन। तो देखना ये जो इंटरैक्शन है ना बेटा मेरा दो तरीके का हो सकता है, एक तो वो रिपल्शन हो सकता है या तो वो अट्रैक्शन होता है। अगर सिमिलर टाइप ऑफ Charges हो तो बेटा वो करेगा रिपेल, अगर अपोजिट अलग-अलग टाइप के Charges हो तो वो बेटा करेंगे एक दूसरे को अट्रैक्ट। तो ये होगा उनका इंटरैक्शन। ठीक है, नेक्स्ट, अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज, मैं यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक यूनिट ऑफ चार्ज को समझने की कोशिश करता हूं। Electronic unit of charge, electronic unit of charge, electronic unit of charge होता है बेटा plus E. Okay, electronic unit of charge होता है बेटा ई। अब ये ई क्या है? इसे कहा जाता है electronic unit of charge E. E की वैल्यू कितनी है? अब मिलिकन्स ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट नाम का एक एक्सपेरिमेंट किया गया था ऑयल ड्रॉप के ऊपर, जहां से साइंटिस्ट लोगों को एक चीज समझ में आई है, किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर कम से कम कितना चार्ज होगा, किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर कम से कम कितना चार्ज होगा, और उस चार्ज को कहा जाता है बेटा इलेक्ट्रॉनिक चार्ज, जिसकी वैल्यू होती है 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. इनका क्या कहना है, किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर इतना चार्ज होना ही चाहिए, कम से कम इतना चार्ज होना चाहिए, इससे कम नहीं होगा। एक्सपेरिमेंटली वैलिडेटेड या फिर एक्सपेरिमेंटली वैलिड किया गया है इसे, और इस एक्सपेरिमेंट का नाम है मिलिकन्स ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट, जहां से मुझे एक चीज समझ में आती है, इलेक्ट्रॉनिक यूनिट ऑफ चार्ज कितना होता है बेटा ई, और उसकी वैल्यू कितनी होती है 1.6 into ten to the power minus nineteen. Coulomb is the SI unit, coulomb is the SI unit. Okay, C is nothing but the coulomb, C is nothing but coulomb. ठीक है। Now for the positive charge, positive charge मतलब उसके पास कम से कम कितना चार्ज होगा, पॉजिटिव चार्ज। अगर मैं यहां पे पॉजिटिव चार्ज के बारे में बात करूं तो बेटा उसके पास प्लस ई चार्ज होगा, याद रखना उसके पास प्लस ई मतलब उसकी वैल्यू कितनी 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb charge रहेगा। अगर मैं यहाँ पे नेगेटिव चार्ज के बारे में बात करूं तो बेटा उसके पास रहेगा minus E charge, that is minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. ठीक है, कुछ इस तरह से मुझे चीजें मिलने वाली है। एक चीज याद रखना, ये वैल्यूज मुझे हमेशा याद रखना है। Electronic unit of charge E is equal to 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. Okay, तो ये है बेटा इलेक्ट्रिक चार्ज, उसके type, electronic unit of charge. अब हम थोड़ा सा एटम या फिर न्यूक्लियस के स्ट्रक्चर के बारे में भी यहाँ पे जानने की कोशिश करेंगे। क्यों? क्योंकि मुझे बहुत सारे क्वेश्चन में इनको यूज करना पड़ता है, वो भी हम समझते हैं।
वो भी हम समझने की कोशिश करते हैं। देखा जाए तो आप लोगों को पता है ये क्या होता है बेटा, ये न्यूक्लियस होता है सेंटर में और इलेक्ट्रॉन मेरा ऐसे घूमते रहता है, स्पेसिफाइड ऑर्बिट में घूमता रहता है। ओके, ये होगा मेरा एटम। अगर मैं यहाँ पे एटम के बारे में बात करूं, मुझे कौन सी कौन सी चीजें पता होनी चाहिए, तो मुझे यहाँ पे पता होना चाहिए बेटा, देखना न्यूक्लियस में क्या होता है, प्रोटॉन होता है और न्यूट्रॉन होता है। न्यूक्लियस में क्या होता है बेटा, प्रोटॉन होता है और न्यूट्रॉन होता है। और न्यूक्लियस के सराउंडिंग इलेक्ट्रॉन्स मेरे रिवॉल्व होते रहते हैं, बराबर। तो यहाँ पे मेरा इलेक्ट्रॉन रहेगा, यहाँ पे क्या रहेगा बेटा, इलेक्ट्रॉन रहेगा, ठीक। तो मुझे यहाँ से क्या जानना है, मुझे यहाँ से क्या समझना है, मुझे यहाँ पे एक चीज पता होनी चाहिए, that is mass of proton. Mass of proton कितना होगा बेटा, तो वो होगा 1.6 point six into ten to the power minus twenty seven K G. Mass of proton कितना रहेगा, 1.6 point six into ten to the power minus twenty seven K G. Similarly mass of neutron कितना रहेगा बेटा, तो इसकी भी वैल्यू नियरली इक्वल टू इतनी ही है, 1.6 point six into ten to the power minus twenty seven K G. अब ये वैल्यू कौन से डिजिट में वैरी होती है, तो थर्ड एंड फोर्थ डिजिट में वैरी होगी। देखना जैसे ही मैं न्यूक्लियर Physics पढ़ने की कोशिश करता हूं तब मुझे 6-7 डिजिट तक यूज करना पड़ेगा पॉइंट के बाद, लेकिन मुझे यहां पे अब कोई जरूरत है नहीं। तो एक चीज मैं लिख सकता हूं, mass of proton is nearly equal to mass of neutron, but in practical, but in practical, practically अगर मैं सोचने की कोशिश करूं बेटा, mass of neutron is greater than mass of proton. Neutron का मास थोड़ा सा ज्यादा है बेटा प्रोटॉन के मास, न्यूट्रॉन का मास थोड़ा सा ज्यादा है बेटा प्रोटॉन के मास से। एक चीज याद रखना, ये प्रैक्टिकली देखा जाए, ये हम कहां पे देखते हैं, न्यूक्लियर Physics में। ये कहां पे देखेंगे, न्यूक्लियर Physics में। इस पर्टिकुलर चैप्टर में हम दोनों की वैल्यू सेम ही लेने वाले। ओके, ये बना mass of proton, mass of neutron. अब हम यहां पे बात करेंगे बेटा mass of electron. Mass of electron कितना, तो वो होता है 9.1 point one into ten to the power minus thirty one K G. nine point one into ten to the power minus thirty one K G ये रहेगा मास ऑफ इलेक्ट्रॉन। देखा जाए mass of proton ten to the power plus four से ज्यादा है, ten to the power plus four से ज्यादा है compare to the mass of electron. अब ये सारी वैल्यूज प्रैक्टिकली फाइंड आउट की गई है। तो मुझे करना क्या है बेटा, मुझे यहाँ पे एक चीज याद रखना है, इनके वैल्यूज मुझे याद रखने हैं, इनके वैल्यूज मुझे यहाँ पे याद रखने। अब मैं यहाँ पे बात करूंगा हाइड्रोजन एटम के बारे में।
हाइड्रोजन एटम समझ लेना, हाइड्रोजन एटम में क्या होता है, मैं कुछ इस तरह से लिख सकता हूँ, one H one. Hydrogen atom में एक प्रोटॉन है, एक इलेक्ट्रॉन है, इसके पास न्यूट्रॉन जीरो है। ओके, एक प्रोटॉन है, एक न्यूट्रॉन है, इसके पास इलेक्ट्रॉन जीरो है। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूं, देखना, एक प्रोटॉन, एक इलेक्ट्रॉन, जीरो न्यूट्रॉन, एक प्रोटॉन, एक इलेक्ट्रॉन, जीरो न्यूट्रॉन। अब रहेगा बेटा हीलियम एटम, अब रहेगा हीलियम एटम या फिर अल्फा पार्टिकल। अल्फा पार्टिकल बोलो या फिर इसे हीलियम एटम बोलो, अल्फा पार्टिकल या फिर हीलियम एटम। ठीक, एक्चुअल में देखा जाए ये जो पार्टिकल निकल रहा है, न्यूक्लियर Physics में सबसे पहले बोला गया था न्यूक्लियर डिसइंटीग्रेशन में कि अल्फा बीटा और गैमा रेडिएशन होता है, तब साइंटिस्ट लोगों को पता नहीं था alpha particle is nothing but the helium atom. Okay, ठीक, तो अल्फा पार्टिकल में देखा जाए तो अल्फा पार्टिकल कुछ इस तरह से होगा। तो इसके पास दो प्रोटॉन, दो न्यूट्रॉन और चार इलेक्ट्रॉन है। ठीक, शायद मैंने गलत बोला, दो प्रोटॉन, दो न्यूट्रॉन और दो इलेक्ट्रॉन है। ठीक, तो देखना दो प्रोटॉन, दो न्यूट्रॉन और दो इलेक्ट्रॉन रहेंगे। जितने प्रोटॉन होते हैं बेटा उतने ही इलेक्ट्रॉन होते हैं न्यूट्रल एटम में, जितने प्रोटॉन होते हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन होते हैं न्यूट्रल एटम। ठीक, तो कुछ इस तरह से रहेगा। That is, अगर मैं बोलूं चार्ज ऑन अल्फा पार्टिकल, याद रखना charge on alpha particle, charge on alpha particle, तो इसका आंसर आएगा बेटा प्लस टू ई, इसका आंसर आएगा बेटा प्लस टू ई। तो मुझे यहाँ पे क्या याद रखना है बेटा, चार्ज ऑन अल्फा पार्टिकल वो कितना होगा, प्लस टू ई। याद रखना, बहुत सारे क्वेश्चन में मुझे ये यूज करना होता है। ठीक, अब एक इंपॉर्टेंट चीज, मैंने यहाँ पे एक वर्ड यूज किया था न्यूट्रल एटम। न्यूट्रल एटम अगर मैं बोल रहा हूं, न्यूट्रल एटम में क्या होगा बेटा, तो न्यूट्रल एटम में देखा जाए number of positive charge, number of positive charge must be equal to number of negative charge, number of negative charge. जितना पॉजिटिव चार्ज है बेटा उतना ही निगेटिव चार्ज होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो मेरा एटम न्यूट्रल होता है, अगर ऐसा होता है तो मेरा एटम क्या होता है बेटा, न्यूट्रल होता है। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना हमेशा। अब हम आगे बढ़ते हैं, आगे हम यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं कि क्या प्रॉपर्टीज है Charges की, क्या प्रॉपर्टीज है। तो Charges आर एडिटिव, तो मैं Charges को यहाँ पे ऐड कर सकता हूं, मैं Charges को देखना बेटा यहाँ पे ऐड कर सकता हूं, लेकिन ये जो एडिशन है ना, एडिशन करते समय एक चीज याद रखना है बेटा, मुझे चार्ज के ऊपर वाला साइन भी कंसीडर करना है। तो मैं एक सिंपल यहाँ पे स्टेटमेंट लिख देता हूं, During addition, during addition need to consider polarity, need to consider sign, need to consider sign of charge, need to consider sign of charge. हाँ बेटा मुझे पता है कि ये आप लोगों को समझ में नहीं आता है, काय को कंसीडर करना है, तो सिंपल वाला देखना। मैं यहाँ पे दो ब्लॉक यूज कर रहा हूँ, एक ब्लॉक रहेगा दो केजी, दूसरा ब्लॉक रहेगा चार केजी। ये दो केजी है, ये चार केजी है, ये दो केजी है बेटा, ये चार केजी है। मैंने बोला टोटल सिस्टम का मास कितना, मैंने बोला टोटल सिस्टम का मास कितना, तो आप बोलोगे बेटा सिक्स केजी। यहाँ पे क्या किया, तो मास है, मास को मैं ऐड कर सकता हूँ, मास को मैं ऐड कर सकता हूँ, लेकिन हमने कभी देखा नहीं कि नेगेटिव मास है, हमने कभी देखा नहीं है कि बेटा नेगेटिव मास है। समझ में आ रहा है ये चीज? Charges are additive मतलब एडिशन करते समय, तो देखना जैसे हमने मास का एडिशन किया है उसी हिसाब से मुझे Charges का भी एडिशन करना है। लेकिन एक चीज याद रखनी है, Charges के ऊपर जो साइन है वो मुझे कंसिडर करना है। सपोज करना कुछ इस तरह से ऑब्जेक्ट है, अब इस ऑब्जेक्ट में देखा जाए तो यहाँ पे प्लस टू कुलम चार्ज, यहाँ पे minus coulomb, minus four coulomb charge, यहाँ पे माइनस सिक्स कुलम चार्ज, यहाँ पे प्लस ट्वेल्व कुलम चार्ज। मैंने क्वेश्चन ये पूछ लिया आप लोगों से कि इसके ऊपर टोटल कितना चार्ज है, इस ऑब्जेक्ट के ऊपर बेटा टोटल कितना चार्ज है वो बताओ। Total charge on object, total charge on object. तो बेटा सर ने क्या बोला है, तो एडिशन करते समय मुझे साइन भी कंसिडर करना है, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ two plus twelve minus four minus six, तो ये बेटा कितना हो जाएगा fourteen minus ten, four coulomb. तो इस ऑब्जेक्ट का, इस बॉडी का चार्ज, बॉडी के ऊपर चार्ज कितना है बेटा, तो फोर कुलम चार्ज है। तो ये डिफरेंस है, जब मैं मास के एडिशन करता हूं तब नेगेटिव मास होता नहीं है, लेकिन जब मैं चार्ज के एडिशन करता हूं तब मेरे पास नेगेटिव चार्ज रहेगा। ओके बेटा, हम यहाँ पे एक चीज भूल रहे हैं, मैं उसे यहाँ पे लिख देता हूं। हम कौन सी चीज भूल रहे हैं, तो हमने इसका यूनिट नहीं लिखा। एसआई यूनिट क्या है, चार्ज का एसआई यूनिट, वो भी कवर कर लेते हैं। SI unit of charge, SI unit, तो बेटा वो रहेगा कूलम, एसआई यूनिट रहेगा बेटा कूलम। ठीक, सिंबल इसका कैपिटल सी है, साइंटिस्ट का नेम है इसीलिए कैपिटल सी यूज किया जाता है। अब मुझे इसके डायमेंशंस निकालने हैं। अब डायमेंशंस किस तरह से निकाले, तो बेटा डायमेंशन का मतलब क्या होता है, किसी भी क्वांटिटी को अगर मैं फंडामेंटल क्वांटिटीज के पावर में रेज कर सकता हूं तो उसे उसका डायमेंशन कहा जाता है। तो मुझे इस कूलम चार्ज के डायमेंशंस फाइंड आउट करने हैं, तो बेटा मैं यहाँ पे करंट का डेफिनेशन यूज करूंगा। करंट का डेफिनेशन क्या कहता है, current I is equal to rate of flow of charges.
I is equal to rate of flow of charges, तो मुझे यहाँ से चार्ज मिलेगा Q is equal to I into T. Current is the fundamental quantity, time is the fundamental quantity. तो यहाँ से मेरा काम बन जाएगा। तो मैं इसको डब्बा बना देता हूँ यहाँ पे। कहने का मतलब क्या है बेटा, इसे डायमेंशंस ऑफ चार्ज। मास में कितना है बेटा? जीरो। लेंथ में कितना है बेटा? जीरो। टाइम में कितना है? वन। एम्पियर में कितना है बेटा? वन। तो ये उसके डायमेंशंस बनेंगे। इसके डायमेंशंस क्या बनेंगे? M zero L zero T raise to one A raise to zero. M stands for the mass, यहाँ पे मास का टर्म नहीं है तो इसके लिए इसका पावर जीरो बना है। L stands for the length, length का यहाँ पे टर्म नहीं, इसके लिए इसका पावर जीरो बना। लेकिन यहाँ पे टाइम का एक टर्म है, टाइम का पावर कितना है बेटा? वन, तो इसका पावर बनेगा वन। और करंट का पावर कितना है बेटा? वन, तो एम्पियर का भी पावर बनेगा one. So dimensions of charge are one in time, one in ampere. समझ में आ रहा है? तो ये उसके डायमेंशंस है। इसके अलावा एक और यूनिट भी है जो हम अगले साल सीखेंगे, अभी उसकी हमें जरूरत नहीं है, उसे कहा जाता है बेटा इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट। ओके, ईएसयू जिसे कहा जाता है। तो ये थी अपनी first property, that is properties of charges. अब हम यहाँ पे बात करेंगे सेकंड प्रॉपर्टी के बारे में, that is quantization of charges. Quantization of charges. अब क्वांटाइजेशन ऑफ Charges का मतलब क्या है? तो charge on any body can be represented as integral multiple of fundamental charge. तो क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज मतलब क्या है बेटा? Charge on object is an integral multiple of fundamental charge, is an integral multiple of fundamental charge. ये तो बना बेटा स्टेटमेंट। स्टेटमेंट तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ capital Q is equal to plus minus N into E, capital Q is equal to plus minus N into E. Integral multiple, N की वैल्यू वन से शुरू होनी चाहिए, याद रखना। N will start from one, N will start from one, okay ठीक। अब यहाँ पे प्लस साइन क्या इंडिकेट करेगा बेटा? Positive charge. माइनस साइन क्या इंडिकेट करेगा बेटा मुझे? Negative charge. एन क्या है यहाँ पे? Number of charge. N क्या है बेटा? Number of charge. एक चीज याद रखना, कितने Charges है किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर, टोटल चार्ज मैं कैलकुलेट कर सकता हूं किस तरह से, मैं उसको रिप्रेजेंट कर सकता हूं integral multiple of fundamental charge. अब सिंपल वाला देखो, क्वांटाइजेशन। क्वांटाइजेशन का मतलब क्या होता है? किसी भी क्वांटिटी को हम कम से कम क्वांटिटी में या फिर कम से कम नंबर में, सॉरी, हम उसको नंबर में रिप्रेजेंट कर सकते हैं विथ मेजर्ड स्मॉलेस्ट क्वांटिटी। तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे समझना, एक साल में कितने महीने होते बेटा? तो एक साल में बारह महीने होते हैं, ठीक है। मैंने उसको क्या किया, एक साल को तोड़ दिया, मैंने उसको क्वांटाइज कर दिया, मैंने उसको कन्वर्ट कर दिया। यहाँ पे कम से कम हमने क्या कंसिडर किया बेटा, एक महीना कंसिडर किया, तो टोटल अपने पास कितने आए, बारह। या फिर दूसरा तरीका, एक महीने में कितने दिन होते हैं एवरेज, थर्टी डेज। तो देखना वन मंथ को मैंने तोड़ा कितने दिनों में, थर्टी डेज में, तो यहाँ पे डेज क्या हो रहा है बेटा, तो वो कम से कम बन रहा है। समझ में आ रहा है? थर्टी क्या हो रहा है बेटा, तो वो एक इंटीजर बन रहा है। सिमिलरली एक घंटे में, सॉरी एक दिन में कितने घंटे होते हैं, तो एक दिन में ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं, एक दिन में ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं। ओके, नेक्स्ट, एक घंटे में कितने मिनट होते हैं बेटा, तो एक घंटे में सिक्सटी मिनट्स होते हैं। एक घंटे में कितने मिनट्स होते हैं, सिक्सटी मिनट्स। एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं, एक मिनट में देखा जाए तो सिक्सटी सेकंड होते हैं। अगर मैं यहाँ पे एक साल को सेकंड में रिप्रेजेंट करने की कोशिश करूँ तो देखना वन ईयर, एक साल को मैं सेकंड में कन्वर्ट करने की कोशिश कर सकता हूं, that is 365 days. एक दिन में 24 घंटे होते हैं बेटा, एक घंटे में 60 मिनट होते हैं और एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं। तो मैंने इसको कम से कम टाइम में, एक साल को कम से कम टाइम में रिप्रेजेंट करने की कोशिश की है, तो मुझे यहाँ पे नंबर ऑफ सेकंड्स मिल जाएंगे। मुझे यहाँ पे क्या मिलेंगे बेटा, नंबर ऑफ सेकंड्स मिल जाएंगे। तो यहाँ पे सेकंड क्या बन रहा है बेटा, तो यहाँ पे बन रहा है मेरा कम से कम टाइम या फिर कम से कम वाली क्वांटिटी जिसमें मैं एक साल को रिप्रेजेंट कर सकता हूं। एक साल में मेरे पास इतने सेकंड आएंगे। सिमिलरली मैंने यहाँ पे चार्ज को क्वांटाइज किया है, आगे जाके हम एनर्जी को भी क्वांटाइज करेंगे, that is dual nature of radiation and matter में, जो कि ये चैप्टर रहेगा बेटा ट्वेल्थ में। Okay, so this is called as a quantization of charge. आगे बढ़ते हैं, next part conservation of charges. तो देखना कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी आप लोगों को पता है, आप लोग बोलते हैं energy neither be created nor be destroyed, it can be transferred from one form to other and the whole energy of the universe remains constant. तो ये एनर्जी कंजर्वेशन है। सिमिलरली मैं इसको बोल सकता हूं charges neither be created nor be destroyed, एक जगह से दूसरे जगह पे हम चार्ज को ट्रांसफर कर सकते हैं। ओके, एक जगह से दूसरे जगह पे हम चार्ज को ट्रांसफर कर सकते हैं। Total charge on isolated system is constant, total charge on isolated system is constant. तो देखना कंजर्वेशन ऑफ Charges के लिए मैं यहां पे एक स्टेटमेंट लिख सकता हूं, for an isolated system, for an isolated system Total charge is conserved, total charge is conserved. अब इसका मतलब क्या है? Total charge is conserved, that is total charge on a system remains constant. Total charge of system remains constant. Total charge of system remains constant. ठीक है, तो ये स्टेटमेंट रहेगा। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज है आइसोलेटेड सिस्टम। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज है आइसोलेटेड सिस्टम। ठीक, तो आगे हम देखेंगे, जैसे ही मैं चार्जिंग मेथड समझने की कोशिश करता हूं तब मैं ये वाला प्रिंसिपल यूज करूंगा। अब देखना, ये जो चार्जेस की प्रॉपर्टी है that is conservation of charge, जहां पे मैंने बोला charges neither be created nor be destroyed, इसका मतलब क्या है? मैं सिर्फ अकेला पॉजिटिव चार्ज क्रिएट नहीं कर सकता, या फिर मैं सिर्फ अकेला नेगेटिव चार्ज क्रिएट नहीं कर सकता, लेकिन charges can be created in pairs. इस स्टेटमेंट का मतलब क्या है बेटा? Charges can be created in pairs. अब पेयर्स, पेयर कौन सा? पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज का पेयर। तो देखना ये इससे क्या होगा, जितना मैं पॉजिटिव चार्ज क्रिएट कर रहा हूं उतना ही नेगेटिव चार्ज क्रिएट हो रहा है, बराबर। अगर मैं इन दोनों को ऐड कर दूं तो आंसर कितना आ जाएगा? जीरो। पहले कितना था बेटा? जीरो। क्रिएट करने से पहले कितना था अपने पास? जीरो। ऐड करने के बाद कितना आ रहा है बेटा? जीरो। तो इसका मतलब ये है, देखना इस स्टेटमेंट का मतलब charges can be created in pairs. हम चार्जेस को पेयर्स में क्रिएट कर सकते हैं, हम सिर्फ पॉजिटिव चार्ज को क्रिएट नहीं कर सकते, हम सिर्फ नेगेटिव चार्ज को क्रिएट नहीं कर सकते। समझ में आ रहा है? इस स्टेटमेंट को समझना। यहाँ पे charges can be created in pair. जैसे मैंने कहा, सपोज करना एक ऑब्जेक्ट है बेटा, सपोज करना एक ऑब्जेक्ट है, ये इनिशियली न्यूट्रल है, मतलब इसके ऊपर कुछ भी चार्ज है नहीं। अब मैं इसके ऊपर चार्ज क्रिएट करने की कोशिश कर रहा हूं, मैं सिर्फ पॉजिटिव चार्ज क्रिएट नहीं कर पाऊंगा। मैं क्या करूंगा बेटा, जितना मैं पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूं उतना ही नेगेटिव चार्ज इसके ऊपर क्रिएट हो जाएगा। अगर मैं इसको एक आइसोलेटेड सिस्टम मान लूं, अगर मैं इसको एक सिस्टम मान लूं, तो total charge for the isolated system remains constant. तो ये चार्जेस क्रिएट करने से पहले कितने चार्ज, कितना चार्ज था उसके ऊपर? जीरो। चार्जेस क्रिएट करने के बाद फिर से कितना चार्ज आएगा बेटा? फिर से चार्ज आएगा जीरो। क्यों? अगर यहाँ पे देख सकते हो प्लस फाइव माइनस फाइव, अगर मैं इन दोनों का ऐड कर दूं तो आंसर कितना आ रहा है? जीरो। अभी हमने पहला प्रॉपर्टी देखा था, चार्जेस आर एडिटिव। जैसे ही हम चार्जेस को ऐड करने की कोशिश करते हैं हम उसका साइन भी कंसीडर करते हैं। Okay, so this is the alternative way to say the conservation of charges, that is charges can be created in pairs. Charges can be created in pairs.
Now the next part is charging methods. अब हम यहाँ पे चार्जिंग मेथड्स के बारे में बात करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहला मेथड है बेटा चार्जिंग बाय फ्रिक्शन। अब चार्जिंग बाय फ्रिक्शन मतलब क्या, तो देखना आप लोग जब भी कभी मॉल में जाते हो, ओके, या फिर आप लोगों ने घर पे देखा होगा प्लास्टिक की चेयर आपको झटका देती है। जैसे आप वहाँ पे हाथ लगाने की कोशिश करते हो, सडनली चार्ज पास हो जाता है, आप हाथ दूर करते हो, बराबर समझ में आ रहा है? तो ये क्यों हो रहा है बेटा? ये हो रहा है फ्रिक्शन की वजह से। अब ये मोस्टली मुझे कब मिलता है, जहाँ पे आप लोग देखना वुलन वाले ड्रेस पहन के जाते हो, ये मोस्टली मॉल में मिलता है, या फिर मोस्टली ये आप लोगों को विंटर में मिलेगा, या फिर ये मोस्टली ऐसे जगह पे मिलेगा जहाँ पे आप वुलन वाले कपड़े पहन के जाते हो। अब उससे क्या हो रहा है, आप जैसे उस कुर्सी पे बैठने की कोशिश करोगे ना तो फ्रिक्शन होता है। फ्रिक्शन होने की वजह से चार्जेस मेरे ट्रांसफर होते हैं, पॉजिटिव चार्ज उधर जाता है, नेगेटिव चार्ज इधर आता है। कुछ इस तरह से मेरे चार्जेस यहाँ पे ट्रांसफर हो जाएँगे। समझ में आ रहा है? वो आदमी वहाँ से उठ के चला गया, लेकिन फिर भी आप देखा जाए तो वो चेयर मेरी चार्ज्ड है। जैसा ही कोई दूसरा बंदा वहाँ पे आता है और हाथ रखता है बेटा, तो उसे मिलता है। अब देखना कुर्सी के पास ज्यादा पोटेंशियल है और उस बंदे के पास जीरो पोटेंशियल है। और हमें एक चीज पता है, charges always flows from the higher potential to lower potential. तो इसीलिए वो चार्जेस कुर्सी में से फ्लो होते हैं आपकी तरफ। समझ में आ रहा है? तो फ्रिक्शन में क्या होता है बेटा, charging by friction. Charging by friction में क्या होगा, यहाँ पे एक्चुअल कांटेक्ट जरूरी है। Actual contact is necessary, actual contact is necessary. ठीक है, फ्रिक्शन में देखा जाए तो एक्चुअल कांटेक्ट नेसेसरी है। आप घर पे बैठ के भी ये कर सकते हो। क्या करोगे तो करना कुछ नहीं है, आपके पास जो बॉल पेन है, दो तीन रुपए वाला जो यूज एंड थ्रो है प्लास्टिक का, या फिर एबोनाइट का भी बोल सकते हो, उसको ले लो, सिर पे एक बार घिस लो या फिर हाथ से उसे रब कर दे। ओके, अब साथ में ही एक काम करना, दो चार पेपर के पीसेस रख देना और उस पेन को उस पीस के पास लेके जाने की कोशिश करना, तो वो पीस वहाँ पे अट्रैक्ट होने लगता है, वो पीस वहाँ पे अट्रैक्ट होने लगता है। अब ये ऐसा क्यों हुआ? तो यहाँ पे दो चीजें हो रही है, एक तो हो रहा है फ्रिक्शन, दूसरा हो रहा है मेरा इंडक्शन। तो यहाँ पे हम फ्रिक्शन समझने की कोशिश करते हैं। तो जैसे मैं रब करने की कोशिश कर रहा था ना, तो अब इसके ऊपर कुछ चार्जेस डेवलप हो गए थे, अब इसके ऊपर चार्जेस डेवलप हो गए थे, ठीक। तो फ्रिक्शन में क्या होता है बेटा, एक्चुअल कॉन्टैक्ट नेसेसरी होता है और opposite type of charge transfer होता है। फ्रिक्शन में क्या होता है, opposite type of charge transfer होता है, याद रखना, opposite type of charge is transferred.
Opposite type of charge is transferred. ठीक, तो ये सिंपल वाला है friction, charging by friction. Ebonite rod ले लो, ग्लास रॉड ले लो, सिल्क ले लो, वूल ले लो, तो यहाँ पे ग्लास चार्जेस दे सकता है, मतलब वो खुद पॉजिटिव चार्ज लेगा, दे रहा है इसके लिए उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा, जो ले रहा है उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ रहा है। अब यहाँ पे एक चीज याद रखना, जो देता है ना उसके पास पॉजिटिव चार्ज आता है, मतलब वो इलेक्ट्रॉन दे रहा है बेटा, मतलब वो इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो देने वाले का मास कम होगा, देने वाले का मास कम होगा और लेने वाले का मास बढ़ेगा। समझ लेते हैं यहाँ पे हम, एक ऑब्जेक्ट है, एक रॉड है कुछ इस तरह से और एक दूसरा रॉड है, दो रॉड है। अब मैं इनके ऊपर फ्रिक्शन कर रहा हूं, अब मैं इनके ऊपर फ्रिक्शन कर रहा हूं तो बेटा इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया, अब इसके ऊपर उतना ही निगेटिव चार्ज आएगा, अब इसके ऊपर उतना ही निगेटिव चार्ज आ गया। अब देखना ये पॉजिटिव चार्ज है तो हम यहाँ पे केमिस्ट्री वाला कॉन्सेप्ट ले सकते हैं। जो इलेक्ट्रॉन देता है ना उसके पास पॉजिटिव चार्ज आता है, जो इलेक्ट्रॉन देता है उसके पास पॉजिटिव चार्ज आएगा, जो इलेक्ट्रॉन ले रहा है उसके पास नेगेटिव चार्ज आएगा। तो मतलब इससे इलेक्ट्रॉन यहाँ पे चले गए, तो इस केस में देखा जाए तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मेरे घटने वाले, number of electrons are reduced, number of electrons are reduced. इस केस में क्या हुआ बेटा, number of electrons, number of electrons are increase, number of electrons are increased. अब बेटा अभी हमने देखा था इलेक्ट्रॉन के पास भी मास होता है, बहुत कम होता है वो अलग चीज है, लेकिन मास होता है। तो यहाँ पे अगर आप लोगों को क्वेश्चन पूछा जाएगा चार्जिंग में या फिर फ्रिक्शन में ऑब्जेक्ट का मास कम हो सकता है, ऑब्जेक्ट का मास बढ़ सकता है क्या? यस, यहाँ पे ये चीज होगी, जो देने वाला है उसका मास घटेगा, जो लेने वाला है वो उसका मास बढ़ेगा। ठीक है, तो देखना ये ऑब्जेक्ट ए है, ये ऑब्जेक्ट बी है, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ mass of B is greater than mass of A, mass of B is greater than mass of A. समझ में आ रहा है? तो ये होता है बेटा मेरा चार्जिंग बाय फ्रिक्शन। अब हम यहाँ पे बात करेंगे चार्जिंग बाय कंडक्शन। तो चार्जिंग बाय कंडक्शन में क्या होगा? चार्जिंग बाय कंडक्शन में देखा जाए तो यहाँ पे कांटेक्ट की जरूरी है, contact is required, contact is required. Second thing, similar type of charge is transferred, similar type of charge is transferred. Friction में अगर देखा जाए ना, फ्रिक्शन में similar type of charge transfer नहीं हो रहा, opposite type of charges transfer. यहाँ पे क्या हो रहा है बेटा, तो similar type of charges transfer. अब किस तरह से देखना, अब किस तरह से देखना, यहाँ पे सिनारियो को समझ लेना, क्योंकि अब मैं पिछले वाले प्रॉपर्टीज भी यहाँ पे यूज करूँगा। एक ऑब्जेक्ट है, सिमिलर दूसरा ऑब्जेक्ट है, आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट। ये दोनों ऑब्जेक्ट क्या है बेटा, आइडेंटिकल है, याद रखना। दोनों ऑब्जेक्ट किस तरह से है, आइडेंटिकल है, ठीक, दोनों ऑब्जेक्ट आइडेंटिकल है। ये ऑब्जेक्ट ये है, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, ठीक, इसके ऊपर कंसिडर करना कि पॉजिटिव चार्ज है क्यू। अब ये दूसरा ऑब्जेक्ट है बी, आइडेंटिकल, इसके ऊपर कोई चार्ज है नहीं, ये न्यूट्रल है, इसके ऊपर कोई चार्ज है नहीं। अब मैं क्या करने वाला बेटा, इस ए को और इस बी को मैं यहाँ पे टच करने वाला हूँ। इस ए को और बी को बेटा मैं कर दूँगा टच, मैंने इनको जोड़ दिया। अब मैं जैसे ही जोड़ देता हूँ ना, जैसे ही जोड़ देता हूँ ना, तो ये क्या करेगा, ये चार्जेस इसके ऊपर ट्रांसफर करेगा। ये चार्जेस क्या करेगा बेटा, इसके ऊपर ट्रांसफर करेगा। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे देखना, चार्जिंग बाय कंडक्शन में देखा जाए तो similar type of charges transferred, ये तो कंफर्म है। अब मेरा क्वेश्चन ये है, बी के पास कितना चार्ज गया, बी के पास कितना चार्ज गया, ए के पास, ए ने कितना चार्ज दिया। तो अब हम यहाँ पे कंजर्वेशन ऑफ चार्जेस ये वाला प्रिंसिपल यूज कर सकते हैं। तो देखना, इसके लिए सबसे पहले मुझे आइसोलेटेड सिस्टम बनाना पड़ेगा। अब सिस्टम बना रहा हूं तो इन दोनों का सिस्टम बना दूँगा मैं यहाँ पे। ये बना आइसोलेटेड सिस्टम, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है आइसोलेटेड सिस्टम। अब इसके बाहर कुछ भी हो जाए मुझे उससे कुछ लेना देना नहीं है, इंटरेक्शन इन दोनों का हो रहा है, इन दोनों को मैं टच करने की कोशिश कर रहा हूं, तो मेरा फोकस सिर्फ इन दोनों के ऊपर ही रहेगा। मुझे इसके सराउंडिंग जो भी चल रहा है मुझे कुछ लेना देना नहीं है। मैंने क्या किया बेटा, इसको आइसोलेट कर दिया, मैंने फोकस पूरा इसके ऊपर डाल दिया। ओके, तो अब मैं यहाँ पे बात करूँगा, ये आइसोलेटेड सिस्टम है तो इस आइसोलेटेड सिस्टम के पास चार्ज कितना था, इस आइसोलेटेड सिस्टम के पास चार्ज कितना था, क्यू। आइसोलेटेड सिस्टम के पास चार्ज कितना था, क्यू। ठीक है, फिर से जैसे मैंने इन दोनों को टच कर दिया तो इनका एक आइसोलेटेड सिस्टम बना, तो इनके पास भी चार्ज कितना होना चाहिए बेटा, क्यू। इनके पास भी चार्ज कितना होना चाहिए, क्यू, कैपिटल क्यू। ओके, ये क्यू वो वाला नहीं, वाई ये वाला नहीं बेटा, कैपिटल क्यू, समझना, क्योंकि for isolated system charge remains constant. पहले चार्ज कितना था, क्यू, अब भी कितना होना चाहिए, इन दोनों के पास मिला के कितना होना चाहिए, क्यू। इन दोनों के पास मिला के कितना होना चाहिए बेटा, क्यू। ठीक है, अब मैं इन ऑब्जेक्ट को सेपरेट कर देता हूं। अब मैं इन दो ऑब्जेक्ट को देखना यहाँ पे सेपरेट कर रहा हूं, टच करके सेपरेट करने की कोशिश कर रहा हूं।
सेपरेट करके मैंने इन दोनों को यहाँ पे रख दिया, सेपरेट करके मैंने इन दोनों को यहाँ पे रख दिया। अब इन दोनों के पास चार्जेस है, अब इन दोनों के पास बेटा चार्जेस है, ठीक है। अब मेरा ये क्वेश्चन है, ए के पास कितना चार्ज है, बी के पास कितना चार्ज है, ए के पास कितना चार्ज है और बी के पास कितना चार्ज है। तो बेटा अगर मैं इनको, अगर मैं इनका फिर से एक आइसोलेटेड सिस्टम ले लेता हूं, अगर मैं इनका फिर से आइसोलेटेड सिस्टम ले लेता हूं, तो इस सिस्टम के पास चार्ज कितना होना चाहिए बेटा? तो क्यू ही होना चाहिए, क्योंकि आइसोलेटेड सिस्टम में चार्ज हमेशा कांस्टेंट रहता है। ओके, ठीक। अब दूसरी चीज, ये दोनों ऑब्जेक्ट क्या है? आइडेंटिकल। अब दूसरी चीज, दोनों ऑब्जेक्ट क्या है बेटा? आइडेंटिकल। तो कितना चार्ज गया होगा? आइडेंटिकल होने की वजह से यहाँ पे आधा चार्ज बी की तरफ चला जाएगा, आधा चार्ज ए के पास रहेगा। तो देखना यहाँ पे अगर मैं चार्ज लिखने की कोशिश करूं तो वो हो जाएगा क्यू बाई टू, यहां पे अगर मैं चार्ज लिखने की कोशिश करूं तो वो हो जाएगा क्यू बाई टू। अगर मैं इन दोनों का ऐड कर दूं तो फिर से मुझे मिल जाएगा क्यू, अगर मैं इन दोनों का ऐड कर दूं तो फिर से मुझे मिल जाएगा क्यू। समझ में आ रहा है? तो ये वाला कैलकुलेशन मैं सिर्फ आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट के लिए ही कर सकता हूं, और जो भी क्वेश्चन रहेंगे आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट के साथ ही रिलेटेड रहेंगे। समझ लो बेटा। अगर यही वाला सिनारियो अब देखना मैं क्या करने वाला हूं, फिर से दो ऑब्जेक्ट लेने वाला हूं। ये ऑब्जेक्ट ए है, इसके ऊपर Q1 charge, ये ऑब्जेक्ट बी है, इसके ऊपर Q2 charge. दोनों आइडेंटिकल है। दोनों क्या है बेटा? आइडेंटिकल है। अगर दोनों आइडेंटिकल है, इन दोनों के ऊपर प्लस Q1, इसके ऊपर प्लस Q2 है। अब मैं क्या करने वाला हूं, इनको टच करने वाला हूं। अब मैं क्या करने वाला हूं बेटा, इनको टच करने वाला हूं। अब मैं इनको क्या करने वाला हूं, सेपरेट करने वाला हूं। अब मैं इनको सेपरेट करने वाला हूं, ठीक है। मेरा क्वेश्चन ये है, सेपरेट करने के बाद ए और बी के ऊपर कितना चार्ज रहा होगा? सेपरेट करने के बाद ए और बी के ऊपर कितना चार्ज रहा होगा? तो याद रखना, सर ने एक चीज बोली है, अगर ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है तो मुझे आइसोलेटेड सिस्टम क्रिएट करना है सबसे पहले। तो बेटा ये बन जाएगा आइसोलेटेड सिस्टम। तो इस सिस्टम का टोटल चार्ज कितना? Q1 plus Q2। Add कर दो ना, चार्जेस ऐड कर सकते हैं, सिस्टम हो रहा है ना एक, ठीक। सिमिलरली इस सिस्टम का टोटल चार्ज कितना होना चाहिए सर? पहले जितना था उतना ही चार्ज अब भी होना चाहिए, ठीक। आप टच करके सेपरेट करने के बाद, टच करके सेपरेट करने के बाद इसके ऊपर कितना चार्ज होना चाहिए? तो सर पहले जितना था उतना ही चार्ज अब भी होना चाहिए। समझ में आ रहा है? For the isolated system charges are conserved. अब मेरा क्वेश्चन ये है कि ए के ऊपर कितना चार्ज है और बी के ऊपर कितना चार्ज। अब देखना, आइडेंटिकल होने की वजह से, आइडेंटिकल होने की वजह से ए के ऊपर आएगा बेटा Q1 plus Q two by two, और बी के ऊपर उतना ही चार्ज आ जाएगा Q1 plus Q two by two. यहाँ पे Q1 Q2 by two आएगा, यहाँ पे Q1 plus Q two by two आएगा। ये ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि ये दोनों ऑब्जेक्ट आइडेंटिकल है। समझ में आ रहा है? और दूसरी चीज, अगर मैं इनको सिस्टम क्रिएट कर रहा हूं, मैं इनका सिस्टम क्रिएट कर रहा हूं, तो हर एक सिस्टम का चार्ज पहले जितना था उतना ही चार्ज बाद में भी होना चाहिए, पहले जितना था उतना ही चार्ज बाद में भी होना चाहिए। और एक सिनारियो हम यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं, इंस्टेड ऑफ यूटिलाइजिंग टू, अब मैं तीन चीजें ले रहा हूं, ए बी सी। सपोज करना क्यू वन क्यू टू है, ये क्यू थ्री है बेटा। ओके, अब मैं क्या करने वाला हूं, सबसे पहले touch A and B and separate, touch A and B, touch A comma B then separate, ये पहला हम करेंगे। दूसरा अब हम करेंगे touch B C then separate. अब मेरा क्वेश्चन ये है, इनके ऊपर टच करके सेपरेट करने के बाद कितने Charges है या फिर चार्ज कितना है। तो देखना बेटा, फिर से जो इंटरैक्ट कर रहे हैं ना, जो चार्ज ट्रांसफर कर रहे हैं, उनका पहले सिस्टम बनाओ। तो मैं यहाँ पे ए और बी का सबसे पहले सिस्टम बनाऊंगा, समझ लो प्रोसीजर। मैं यहाँ पे ए और बी का सिस्टम बनाऊंगा। ए और बी को हमने टच करके सेपरेट किया, बराबर, ए और बी को टच करके हमने सेपरेट किया, तो बेटा इसका एक सिस्टम हो जाएगा। तो इस सिस्टम का टोटल चार्ज कितना, Q one plus Q two by two, Q one plus Q two by two. इस सिस्टम का टोटल चार्ज कितना, Q one plus Q two, not two, sorry, इस सिस्टम का total charge Q one plus Q two. अब मैंने टच करके सेपरेट कर दिया। सेपरेट करने के बाद देखना, सेपरेट करने के बाद फिर से इनका ही सिस्टम रहेगा, फिर से इनका ही सिस्टम रहेगा। इनके ऊपर चार्ज कितना होना चाहिए, तो उतना ही होना चाहिए Q one plus Q two. लेकिन ए के ऊपर अब कितना आएगा बेटा, ए के ऊपर आएगा Q one plus Q two by two, और बी के ऊपर कितना आएगा, Q one plus Q two by two. ठीक, देखना ये कब मिलेगा, जब मैं ये वाली चीज कर रहा हूं, जब मैं ये वाली चीज कर रहा हूं। अब देखना मैंने क्या कर दिया, अब मैंने बी और सी को टच करके सेपरेट कर दिया, अब मैंने बी और सी को टच करके सेपरेट कर दिया। जैसे ही मैं बी और सी को टच करके सेपरेट कर रहा हूं, बी और सी, ठीक है, बी के ऊपर कितना चार्ज था बेटा, बी के ऊपर चार्ज था Q one plus Q two by two, B के ऊपर Q one plus Q two by two, ठीक है, और सी के ऊपर कितना चार्ज है बेटा, तो सी के ऊपर चार्ज है क्यू थ्री, सी के ऊपर चार्ज है बेटा क्यू थ्री। समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टोटल चार्ज सिस्टम का कितना बन रहा है बेटा, तो टो-, टोटल चार्ज सिस्टम का बनेगा Q one plus Q two plus two Q three divided by two, कुछ इस तरह से। अब मैंने इनको टच कर दिया, अब मैंने इनको टच कर दिया और सेपरेट कर दिया, टच करके सेपरेट कर रहा हूं, टच करके सेपरेट कर रहा हूं, तो फिर से चार्ज कितना होना चाहिए इनके पास, तो फिर से चार्ज होना चाहिए बेटा उतना ही जितना पहले था उतना ही होना चाहिए। लेकिन अब यही चार्ज इक्वली डिवाइड हो जाएगा, तो बी के ऊपर कितना आएगा बेटा, तो बी के ऊपर आएगा Q1 plus Q2 plus two Q three by four, और सी के ऊपर आएगा Q1 plus Q2 plus two Q three by four. आधा आधा बटेगा बेटा, इसका आधा हो रहा है मतलब डिवाइडेड बाय फोर आ जाएगा, दोनों को ऐड कर देना, वापस यही वाली चीज मिल जाएगी। समझ में आ रहा है ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है बेटा, समझ लेना। आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट के ऊपर ही हम ये कर सकते हैं। Okay, now the third method, third method is charging by induction. Charging by induction में मैं यहाँ पे एक चीज सबसे पहले मेंशन कर देता हूं, no actual contact is required, no actual contact is required. Actual contact की बिल्कुल जरूरी नहीं है, no actual contact is required. Actual contact यहां पे जरूरी है नहीं। तो चार्जिंग बाय इंडक्शन किस तरह से होता है वो भी हम समझने की कोशिश करते हैं। अब हम यहां पे बात करेंगे चार्जिंग बाय इंडक्शन, समझ लेना बेटा, चार्जिंग बाय इंडक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चार्जिंग बाय इंडक्शन, तो चार्जिंग बाय इंडक्शन में क्या है, सपोज करना मेरे पास एक स्पीयर है, ए स्पीयर, मैंने उसे एक स्टैंड पे रख दिया है, ठीक। सो ये अपना फर्स्ट पिक्चर है और ये न्यूट्रल है। ये क्या है बेटा, न्यूट्रल है, मतलब इसके पास कोई चार्ज है नहीं, इसके ऊपर कुछ भी चार्ज नहीं है, नो चार्ज। अभी न्यूट्रल बोले तो आप बोलोगे कि सर जितना पॉजिटिव उतना नेगेटिव, वही तो हो रहा है ना बेटा। तो टोटल कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है, न्यूट्रल। ये क्या हो रहा है बेटा, न्यूट्रल रहेगा। अब मैं क्या करने वाला हूं, इसके पास एक चार्ज रॉड लेके आने वाला, इसके पास क्या करने वाला हूं मैं, एक चार्ज रॉड लेके आने वाला हूं इस तरह से। सपोज करना रॉड के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, रॉड के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है। जैसे ही मैं इसे नजदीक लेके आऊंगा, जैसे ही मैं इसे नजदीक लेके आऊंगा बेटा, तो अब यहां पे क्या होगा, तो सबसे पहले तो देखना मुझे सिस्टम बनाना है, सबसे पहले सिस्टम बनाना है। तो मैं इनका एक सिस्टम भी बना सकता हूं, यहाँ पे सिस्टम बना लेंगे। अब ये सिस्टम क्या कहता है, तो सिस्टम के ऊपर टोटल चार्ज कितना है, जितना रॉड के ऊपर है, इसके ऊपर कितना है, कुछ भी है नहीं, इसके ऊपर कितना है, कुछ भी है नहीं। अब इससे क्या होगा देखना, अब इससे क्या होगा, जैसे ही मैं पॉजिटिव चार्ज लेके आता हूं ना इसके नजदीक, तो बेटा यहाँ पे चार्जेस मेरे इंड्यूस होने लगते हैं, यहाँ पे चार्जेस इंड्यूस होने लगते हैं, यहाँ पे मेरा नेगेटिव चार्ज इंड्यूस हो जाएगा, यहाँ पे मेरा पॉजिटिव चार्ज इंड्यूस हो जाएगा।
यहाँ पे मेरा निगेटिव चार्ज इंड्यूस हो जाएगा। हम यहाँ पे क्रिएट नहीं कर रहे, वो इंड्यूस हो रहा है। मैं नजदीक लेके गया, ये इंड्यूस हो गया, मैं उसे दूर लेके गया, चले गए। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? अब देखना, जितना निगेटिव चार्ज इंड्यूस हुआ है उतना ही पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे इंड्यूस होगा। अब ये कैसे हो रहा है? क्योंकि देखना, ये न्यूट्रल मैंने कहा था जितना पॉजिटिव चार्ज है उतना निगेटिव चार्ज। अब ये पॉजिटिव चार्ज निगेटिव को इस साइड अट्रैक्ट करने की कोशिश करेगा और ये पॉजिटिव चार्ज पॉजिटिव को रिपेल करने की कोशिश करेगा। इसके वजह से देखा जाए तो एग्जैक्ट सिमेट्रिकली हाफ पे अगर मैं इसे बांटने की कोशिश करूं तो इधर पॉजिटिव चार्ज आएगा और इधर बेटा नेगेटिव चार्ज आएगा। समझ में आ रहा है? अब मुझे करना क्या है, मुझे इस स्फीयर को चार्ज करना है, तो मुझे यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज निकालना है। मुझे यहाँ से क्या करना है बेटा, पॉजिटिव चार्ज निकालना है। ठीक है, पॉजिटिव चार्ज अगर मैं निकालना चाहता हूं तो मैं काम करता हूं, मैं इसे एक कंडक्टिंग वायर कनेक्ट कर देता हूं यहाँ पे। ये होता है बेटा ग्राउंड कनेक्शन। मैंने क्या कर दिया, एक मेटल का वायर या फिर मेटल कनेक्ट कर दिया डायरेक्ट। अब देखना, जब मैं अर्थ के बारे में बात करता हूं, earth is a infinite source और सिंक, ये वाला स्टेटमेंट याद रखना। मैं ग्राउंड कनेक्शन कर रहा हूं, इसका मतलब क्या है, अर्थ is infinite source और इट इज इनफाइनाइट सिंक। इसका मतलब क्या है, वो इनफाइनाइट चार्जेस दे भी सकता है, वो इनफाइनाइट चार्जेस ले भी सकता है। सोर्स मतलब देना, सिंक मतलब लेना। अब ये डिपेंड करता है ऑब्जर्वर के ऊपर, वो किस तरह से उसे ट्रीट करना चाहता है। अब ये डिपेंड करता है ऑब्जर्वर के ऊपर, वो उसे किस तरह से ट्रीट करना चाहता है। तो देखना यहाँ पे होगा क्या बेटा, जैसे ही मैं ये अर्थ कनेक्ट करूंगा, अर्थ वायर कनेक्ट करूंगा या फिर इसे एक वायर कनेक्ट करूंगा, तो मैं यहाँ पे बोलूंगा कि अर्थ का पोटेंशियल जीरो है, इस साइड कुछ तो पोटेंशियल होगा, तो मेरे चार्जेस फ्लो होने लगेंगे, मेरे यहाँ से चार्जेस फ्लो होने लगेंगे, तो ये पूरे पॉजिटिव चार्ज निकल जाए। पॉजिटिव चार्ज खुद का जगह छोड़ रहा है बेटा, पॉजिटिव चार्ज खुद का जगह छोड़ रहा है मतलब पीछे क्या छोड़ेगा, निगेटिव चार्ज। पॉजिटिव चार्ज खुद का जगह छोड़ रहा है मतलब वो पीछे क्या छोड़ेगा, निगेटिव चार्ज। समझ में आ रहा है? या फिर देखना, सबसे पहले अर्थ करेगा क्या, सबसे पहले चलो हम इसी तरह से याद रखते हैं, पॉजिटिव चार्ज अपनी जगह छोड़ रहा है तो पीछे रहेगा निगेटिव चार्ज, और इसके वजह से क्या होगा बेटा, तो इस स्पीयर के ऊपर आ जाएगा टोटल निगेटिव चार्ज, इस स्पीयर के ऊपर आ जाएगा बेटा टोटल निगेटिव चार्ज, और मैं ये वायर भी निकाल लिया, मैंने यहां से वायर भी निकाल दिया है बेटा। ओके, वायर कनेक्ट करने की वजह से क्या हुआ, पॉजिटिव चार्ज फ्लो हो गया, पीछे क्या रहा बेटा मेरा, निगेटिव चार्ज रहा। मैंने वायर निकाल दिया, स्पीयर के ऊपर कौन सा चार्ज आया, निगेटिव चार्ज। मैंने ये वाला भी निकाल दिया, मैंने ये वाला रॉड भी निकाल दिया, तो स्पीयर के ऊपर टोटल निगेटिव चार्ज यहाँ पे डेवलप हुआ है। तो यहाँ पे देखना फिजिकल कांटेक्ट हुआ नहीं है या फिर एक्चुअल कनेक्शन उन दोनों का हुआ नहीं है।
चार्जिंग बॉडी जो चार्ज ऑलरेडी थी, ये अनचार्ज बॉडी थी, ये चार्ज बॉडी थी, मैं सिर्फ नजदीक लेके आ रहा था, तो ये वाला प्रोसीजर हुआ, ये वाला प्रोसीजर हुआ। आप लोग कहोगे कि सर अगर मैं यहाँ पे निगेटिव रॉड यूज करता हूँ, निगेटिव रॉड या फिर रॉड विथ ए निगेटिव चार्ज, तब क्या होगा? Rod with a negative charge तब क्या होगा? कुछ नहीं बेटा, निगेटिव किसको अट्रैक्ट करता है? पॉजिटिव को। निगेटिव किसको अट्रैक्ट करेगा? पॉजिटिव को। तो इसके ऊपर देखना, इस साइड बनेंगे पॉजिटिव चार्ज, इस साइड बनेंगे पॉजिटिव चार्ज, इस साइड बनेंगे निगेटिव चार्ज। समझ में आ रहा है? इतना ही फर्क होगा। निगेटिव रॉड की वजह से इस साइड पॉजिटिव चार्ज इंड्यूस हो जाएगा, इस साइड निगेटिव चार्ज इंड्यूस हो जाएगा। And this procedure is called as induction. Okay, ठीक। तो इंडक्शन में हमने क्या लिखा था बेटा? तो इंडक्शन में देखा जाए तो एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज लिखी थी, no actual contact is required and charges are induced, charges are induced. तो अब हम कुछ न्यूमेरिकल्स सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखना, a glass rod is rubbed with a silk cloth, ठीक है। The glass rod acquires a charge of plus 19.2 into ten to the power minus 19 coulomb. अगर ग्लास के पास पॉजिटिव चार्ज आ रहा है तो इसका मतलब ग्लास ने क्या किया है बेटा? इलेक्ट्रॉन दे दिया। ग्लास ने क्या किया बेटा? इलेक्ट्रॉन दे दिया। जितना इलेक्ट्रॉन दे रहा है उतना ही पॉजिटिव चार्ज उसके पास डेवलप हो जाएगा। तो देखना यहाँ पे find the negative charge acquired by the silk. तो सिल्क के पास कितना नेगेटिव चार्ज आएगा? जितना वो पॉजिटिव, सॉरी, जितना वो इलेक्ट्रॉन दे रहा है उतना ही चार्ज, मतलब सिल्क के पास कितना आएगा बेटा? तो वो आएगा 19.2 into ten to the power minus 19 coulomb charge आएगा। सिल्क के पास कितना चार्ज आएगा? Minus nineteen point six, sorry nineteen point two into ten to the power minus nineteen coulomb. समझ में आ रहा है? इसके पास पॉजिटिव प्लस नाइनटीन आया था, इसके पास निगेटिव 19 आएगा। अब यहाँ पे पूछा गया है find the number of electrons lost by glass rod. तो मुझे बेटा यहाँ पे क्वांटाइजेशन का टेक्निक यूज करना है। क्वांटाइजेशन का फॉर्मूला अगर मैं यूज करूँ तो Q is equal to N into E, तो यहाँ से मुझे नंबर मिलेगा। कितना नंबर मिलेगा बेटा? 19.2 into ten to the power minus nineteen is equal to N into E की वैल्यू कितनी होती है? 1.6 into ten to the power minus nineteen. तो यहाँ से माइनस नाइनटीन माइनस नाइनटीन मर गए, मुझे क्या मिलेगा बेटा? N is equal to 19.2 divided by 1.6, 19.2 divided by 1.6। तो ये कितना हो जाएगा बेटा? तो ये हो जाएगा ट्वेल्व। कितने इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो चुके हैं? तो बारह इलेक्ट्रॉन यहाँ से ट्रांसफर हो चुके हैं। इसने बारह इलेक्ट्रॉन दे दिया, इसने कितना लिया? इसने बारह ले लिया। समझ में आ रहा है? इसने बारह ले लिया। Now is there transfer of mass from glass to silk? Yes. इसका आंसर रहेगा एस। क्यों? क्योंकि इसने बारह इलेक्ट्रॉन दिए हैं, तो मतलब यहाँ से बारह इलेक्ट्रॉन का मास निकला होगा और ये बारह इलेक्ट्रॉन का मास इसके ऊपर आ चुका होगा। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे मास का ट्रांसफर है, मास ट्रांसफर्ड कितना है वो देखेंगे हम। मास ट्रांसफर्ड, मास ट्रांसफर्ड का आंसर आ जाएगा बेटा, so that will be equal to twelve times of mass of electron. Mass of electron कितना है? तो हमें यहाँ पे दिया है nine into ten to the power minus thirty one K G. तो ये कितना आ जाएगा बेटा? One zero eight into ten to the power minus thirty one K G. इतना मास मेरे ग्लास रॉड से सिल्क की तरफ ट्रांसफर हो चुका है। ओके, ठीक है, समझ में आ रहा है बेटा? नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो देखना ये वाला क्वेश्चन है। तो मेरे पास तीन ऑब्जेक्ट्स है, आइडेंटिकल इंसुलेटेड स्फेरिकल कंडक्टर्स है। ए और बी के बीच में कितना है बेटा? तो थ्री एम सी, तो ये मिली कूलम है बेटा, तो ये बनेगा three into ten to the power minus three coulomb. Milli coulomb का मतलब three into ten to the power minus three coulomb. और सी के पास कितना है बेटा? Minus six milli coulomb. Objects A and C are touched and moved apart. ठीक है, तो यहाँ पे हमें क्वेश्चन को देखना पड़ेगा बेटा। ऑब्जेक्ट्स ए एंड बी, अगर मैं यहाँ पे देखना बेटा इस क्वेश्चन में यहाँ पे गलती है, वो गलती हम सबसे पहले सुधार देते हैं। तो ये बनेगा B and C are touched. तो अब हम क्वेश्चन को पढ़ते हैं। Objects A B and C are three identical है, चलो मान लिया, कंडक्टर्स है। Originally A and B are having the charges of three microcoulomb, sorry millicoulomb, whereas C has the charge of minus six millicoulomb. Object A and C are touched. सबसे पहले मुझे ए और सी को टच करना है, ठीक है। तो सबसे पहले मुझे क्या करना है बेटा? ए और सी को टच करना है। तो सिस्टम के ऊपर टोटल चार्ज कितना आएगा? तो ये प्लस थ्री है और ये माइनस सिक्स है, तो सिस्टम के ऊपर टोटल चार्ज कितना आया बेटा? Minus three. System के ऊपर टोटल चार्ज कितना आया? Minus three. टच करने के बाद, टच करके सेपरेट करने के बाद अब ये चार्ज आधा आधा हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा बेटा माइनस थ्री बाई टू, यहाँ पे आ जाएगा बेटा माइनस थ्री बाई टू। ठीक है, समझ में आ रहा है? तो टच करके सेपरेट करने के बाद इसके ऊपर इतना चार्ज आएगा। अब हम क्या करने वाले हैं बेटा? अब हम बी और सी को टच करने वाले हैं। अब हम किसको टच करने वाले हैं? बी और सी को टच करने वाले।
तो बी के पास कितना है बेटा? तो थ्री है, प्लस थ्री है। और सी के पास कितना आया है अब? माइनस थ्री बाई टू। तो सिस्टम के ऊपर टोटल चार्ज कितना आ रहा है? तो वो आ रहा है बेटा three minus three by two, so that will be equal to six minus three by two, so answer is three by two, answer is plus three by two. Okay, समझ में आ रहा है? अगर मैं इन दोनों को टच करूँ तो सिस्टम के ऊपर आ रहा है प्लस थ्री बाई टू। अब मैं सेपरेट कर रहा हूँ, जैसे ही मैं सेपरेट करूँगा, सेपरेट करने के बाद सी के ऊपर कितना आएगा? इससे आधा, इससे आधा मतलब थ्री बाय फोर। बी के ऊपर कितना आएगा बेटा? उससे आधा, तो थ्री बाय फोर। और क्या रहेगा? प्लस रहेगा। क्या रहेगा बेटा? प्लस रहेगा। अब हम यहाँ पे समझते हैं, if objects A and B are now held near each other, they will attract, repel और have no effect on each other. तो बेटा यहाँ पे देखना ए के ऊपर कितना है? माइनस थ्री बाई टू, और बी के ऊपर कितना है बेटा? Plus three by four. Negative positive हम नजदीक लाने की कोशिश कर रहे हैं, तो यहाँ पे मुझे क्या आंसर मिलेगा? यहाँ पे मुझे मिलेगा बेटा अट्रैक्शन, यहाँ पे मिलेगा मुझे अट्रैक्शन। ओके, नेक्स्ट अब देखना ऑब्जेक्ट ए और सी को अगर हम नजदीक लाने की कोशिश कर रहे हैं तो फिर से क्या होगा बेटा? तो फिर से देखना प्लस और माइनस है, फिर से क्या हो जाएगा? अट्रैक्ट हो जाएगा। फिर से क्या हो जाएगा बेटा? अट्रैक्ट हो जाएगा। समझ में आ रहा है? तो इस क्वेश्चन को हम कुछ इस तरह से हैंडल करने की कोशिश करें। नाउ द नेक्स्ट, तो देखना how much positive and negative charge is present in one gram of water. एक ग्राम पानी में कितना चार्ज है, how many electrons are present in it. और मुझे यहाँ पे दिया गया है molecular mass of water, molecular mass of water. ठीक है बेटा, तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक समझने की कोशिश करते हैं। अब ये जो दिया गया है ना मॉलिक्यूलर मास ऑफ वाटर, तो इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब ये है बेटा 18 ग्राम एच टू ओ में कितने मॉलिक्यूल्स है या फिर कितने एटम्स है। 18 ग्राम पानी में कितने मॉलिक्यूल्स है, ये कॉन्सेप्ट केमिस्ट्री के साथ रिलेटेड है। तो बेटा इसमें क्या होता है, तो एवोगैड्रोस नंबर होते हैं, एनए एटम्स होते हैं। कितने एटम्स होते हैं बेटा? Na atoms. Na की वैल्यू कितनी? एनए क्या होता है बेटा? तो ये होता है एवोगैड्रोस नंबर। ये नंबर है, इसका पावर हमेशा पॉजिटिव रहेगा। तो ये होता है बेटा 6.023 into ten to the power plus twenty three. Okay, Avogadro's number होता है बेटा। तो देखना एवोगैड्रोस नंबर है तो पावर मेरा प्लस ट्वेंटी थ्री होगा, minus twenty three, number, number whole number चाहिए मुझे। ओके ठीक, तो 18 ग्राम वाटर में एन एटम्स होते हैं, that is 6.023 into ten to the power twenty three. तो यहाँ पे मैं फिर से लिख देता हूं, ठीक है, मेरे पास कितना वाटर है रे बेटा? मेरे पास है एक ग्राम, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ एक ग्राम में कितने हैं, सपोज करना कि एक ग्राम में एक्स एटम है, तो यहाँ से मुझे एक्स की वैल्यू मिल जाएगी which will be equal to six point zero two three divided by eighteen. Cross multiply कर लो, क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद मुझे मिलेगा कुछ इस तरह से। तो मुझे यहाँ पे एक ग्राम में कितने एटम्स है, एक ग्राम में कितने एटम्स है वो मिल जाएगा। तो मुझे कुछ इस तरह से मिलेंगे बेटा, तो मुझे कुछ इस तरह से एटम मिलेंगे, that is three point three four into ten to the power plus twenty two atoms. ठीक, मुझे इतने एटम मिल रहे एक ग्राम में, देखना मुझे इतने एटम मिल रहे एच टू ओ के। अब हम यहाँ पे बात करते हैं in one atom of H two O, one atom of H two O number of electrons कितने होंगे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो देखना बेटा हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन होता है, मेरे पास दो हाइड्रोजन है तो ये हो जाएगा टू इंटू वन, और ऑक्सीजन के पास होते हैं आठ, तो टोटल इलेक्ट्रॉन्स कितने बने एक एटम में, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बनेंगे मेरे पास दस। मेरे पास कितने एटम्स है, three point three four into ten to the power twenty two atoms. Okay, therefore मैं यहां पे लिख सकता हूं number of electrons in X atoms, number of electrons in X atoms that will be equal to 10 into 3.34 into 10 to the power 22। तो ये मुझे मिल जाएगा बेटा 3.34 into 10 to the power 23 electron, 3.34 into 10 to the power 23 electron. जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं बेटा उतने ही प्रोटॉन रहेंगे। Therefore number of protons, number of protons कितने आएंगे बेटा, तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी उतने ही आएंगे, 3.34 into ten to the power 23, इतना नंबर है। अब मुझे यहाँ पे ये भी पूछा गया है कि चार्ज कितना है, टोटल चार्ज कितना है, तो जितना पॉजिटिव चार्ज होता है उतना ही नेगेटिव चार्ज रहेगा। देयरफॉर चार्ज मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, देयरफॉर चार्ज, अगर मैं इन इलेक्ट्रॉन के नंबर को या फिर प्रोटॉन के नंबर को अगर मैं ई से मल्टीप्लाई करता हूं तो टोटल चार्ज मुझे मिल जाएगा। तो total charge is equal to 3.34 into ten to the power 23 into one point six into ten to the power minus nineteen, क्योंकि एक के पास कितना होता है कम से कम 1.6 into ten to the power minus nineteen. मेरे पास कितने हैं बेटा 3.34 into ten to the power 23। Okay, अगर मैं इसे मल्टीप्लाई करने की कोशिश करूं तो मुझे कुछ इस तरह से मिलेगा यहाँ पे 5.344 into ten to the power plus four. तो इतना चार्ज मिलेगा, इतना पॉजिटिव चार्ज मिलेगा और उतना ही निगेटिव चार्ज मिलेगा, क्योंकि जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं बेटा उतने ही प्रोटॉन मेरे पास होंगे। तो मैं एक बार क्रॉस चेक कर लेता हूं कि मैंने सही कैलकुलेशन किया है या नहीं। Just give me a minute, मैं यहाँ पे क्रॉस वेरीफाई कर लेता हूं कि मैंने सही कैलकुलेशन किया है या गलत। तो चलो ये तो सही किया है। अब मैं यहाँ पे यस करेक्ट, सही कैलकुलेशन किए हैं देखना। तो कुछ इस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर रहेगा बेटा। तो अब हम आगे बढ़ते हैं, आगे हम यहाँ पे और एक क्वेश्चन देखेंगे। Charge on an electron is 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb. How many electrons are required to accumulate a charge of 1 coulomb? तो कितने, मुझे यहाँ पे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कैलकुलेट करने हैं एक कूलम में। तो बेटा फिर से क्वांटाइजेशन वाला यूज करेंगे, Q is equal to N into E। Capital Q की वैल्यू दी गई है 1 कूलम, मुझे यहाँ पे N की वैल्यू फाइंड आउट करना है और E की वैल्यू दिया है मुझे 1.6 into 10 to the power minus 19. So N is equal to 1 divided by 1.6 into 10 to the power minus 19. तो ये बन जाएगा बेटा 6.25 into 10 to the power plus 18. तो इतने इलेक्ट्रॉन है मेरे, number of electrons present in 1 coulomb, एक कूलम में मेरे पास बेटा देखना इतने इलेक्ट्रॉन है, that is 6.25 into 10 to the power 18. Okay ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब देखना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्या कहता है, which among the following is a sure test of electrification. अब इलेक्ट्रिफिकेशन का मतलब क्या है बेटा कि किसके ऊपर कौन सा चार्ज है, ये कैसे हम फाइंड आउट करें। अगर मेरे पास दो ऑब्जेक्ट है, दो या फिर तीन ऑब्जेक्ट है, ओके, मुझे पता नहीं है इसके ऊपर कौन सा चार्ज है और मुझे वही फाइंड आउट करना है, मतलब इलेक्ट्रिफिकेशन चीज, ये वाली चीज मुझे फाइंड आउट करना है। तो बेटा इसका आंसर देखना, इसका आंसर रहेगा repulsion. Repulsion is a true test of electrification. Repulsion is a true test of electrification. अब अट्रैक्शन क्यों नहीं, अब अट्रैक्शन क्यों नहीं, तो देखना अट्रैक्शन कब होता है बेटा, अट्रैक्शन कब होगा, अगर दो ऑब्जेक्ट्स है और उनके ऊपर अपोजिट चार्जेस हो। दो ऑब्जेक्ट है उनके ऊपर बेटा अपोजिट चार्जेस हो, समझ में आ रहा है ना, दो ऑब्जेक्ट है उनके ऊपर अपोजिट चार्जेस हो तब अट्रैक्शन होगा।
ठीक है, ये एक केस है। अब दूसरी चीज, अब अट्रैक्शन इस केस में भी होगा जब दोनों के ऊपर चार्ज हो, लेकिन अगर मैं बोल रहा हूं कि एक के पास सिर्फ पॉजिटिव चार्ज है और दूसरे, दूसरा मेरा न्यूट्रल है, दूसरा मेरा क्या है बेटा, न्यूट्रल है और एक दूसरे के नजदीक है। अगर ये एक दूसरे के नजदीक है बेटा तो यहां पे हो जाएगा इंडक्शन, यहां पे हो जाएगा इंडक्शन। अब इंडक्शन की वजह से होगा क्या, तो इंडक्शन की वजह से इस साइड आ जाएगा निगेटिव चार्ज और इस साइड आ जाएगा बेटा पॉजिटिव चार्ज, इस साइड आ जाएगा निगेटिव चार्ज, इस साइड आ जाएगा बेटा पॉजिटिव चार्ज। इंडक्शन अभी हमने सीखा था, जैसे ही चार्ज ऑब्जेक्ट अनचार्ज ऑब्जेक्ट के पास लेके जाता हूं तो चार्जेस मेरे इंड्यूस होते हैं। चार्जेस किस तरह से इंड्यूस हो जाएंगे बेटा, तो यहाँ पे निगेटिव चार्ज आएगा, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आएगा। अब यहाँ पे क्या हो रहा है बेटा, यहाँ पे क्या हो रहा है, तो इन दोनों के बीच में अट्रैक्शन आ रहा है, इन दोनों के बीच में अट्रैक्शन आ रहा है। तो देखना बेटा यहाँ पे इसके ऊपर तो चार्ज था ही नहीं ना इनिशियली, तो ये इलेक्ट्रीफाइड नहीं था, इसके ऊपर चार्ज नहीं था, तो attraction can not be the sure test of the electrification. समझ लेना ये चीज, repulsion is going to be the sure test of electrification. क्यों? अट्रैक्शन मेरा दो केस में हो सकता है। फर्स्ट केस क्या है, both objects are charged, both objects are charged, ये वाला केस। अब ये ऑब्जेक्ट्स अपोजिटली चार्ज होंगे तो oppositely charged, okay, both objects are oppositely charge, तब मेरा यहां पे इलेक्ट्रिफिकेशन दैट इज अट्रैक्शन वाला चीज मिलेगा। अब दूसरी case, one object charged and other one is neutral, and other one is neutral. तो बेटा देखना इस केस में भी तो क्या हो रहा है, इस केस में भी तो अट्रैक्शन ही हो रहा है, इस केस में भी अट्रैक्शन ही हो रहा है। अगर मैं यहाँ पे कूलम्ब्स लॉ लगाने की कोशिश करूं तो ये वाला प्लस और माइनस के बीच में डिस्टेंस कम है और प्लस और प्लस के बीच में डिस्टेंस ज्यादा है, तो अट्रैक्टिव फोर्स मेरा यहाँ पे डोमिनेट करेगा रिपल्सिव फोर्स को। So net resultant force will be the attractive force, net resultant force will be the attractive force. Okay, देखना अब देख, मुझे यहाँ पे पूछा गया है बेटा इलेक्ट्रिफिकेशन के बारे में। इलेक्ट्रिफिकेशन का मतलब क्या है, किसके ऊपर कौन सा चार्ज है, ये कैसे फाइंड आउट करें। अब ऑब्जेक्ट बी के ऊपर चार्ज यहाँ पे था ही नहीं, ये इंड्यूस्ड हो रहा है ऑब्जेक्ट ए की वजह से। यहां पे मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि किसके ऊपर कौन सा चार्ज है और क्यों, आ, किस तरह से। ओके, अट्रैक्शन का देखना यही एक चीज है जिसके वजह से हम अट्रैक्शन को ट्रू टेस्ट या फिर श्योर टेस्ट ऑफ इलेक्ट्रिफिकेशन नहीं कहते। इसका आंसर रहेगा बेटा रिपल्शन, इसका आंसर रहेगा रिपल्शन। रिपल्शन देखा जाए तो सिमिलर टाइप ऑफ ऑब्जेक्ट में ही हो सकता है, रिपल्शन देखा जाए तो similar type of charge bodies में ही हो सकता है। अट्रैक्शन मेरा अपोजिट टाइप में हो सकता है या फिर एक चार्ज और दूसरा अनचार्ज हो तो वहाँ पे भी हो सकता है। सो, इसका आंसर रहेगा बेटा रिपल्शन, इसका आंसर रहेगा बेटा रिपल्शन। ठीक है, तो आज की इस लेक्चर में हमने कौन सी कौन सी चीजें कवर करने की कोशिश की, तो सबसे पहले तो हमने ओवरव्यू देखा टॉपिक का, या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का ओवरव्यू देख लिया कि हम क्या पढ़ने वाले हैं, किस तरह से पढ़ने वाले हैं, आगे किस तरह से हम अप्रोच करेंगे। ओके, उसके बाद हमने चार्ज को डिफाइन किया, उसके टाइप्स हमने समझे, इलेक्ट्रॉनिक यूनिट समझा, ओके, और इंटरैक्शन भी समझने की कोशिश की, अट्रैक्शन होगा या फिर रिपल्शन होगा। उसके बाद हमने देखा चार्जिंग मेथड्स। मेरे पास तीन चार्जिंग मेथड्स है। फ्रिक्शन, जहां पे opposite type of charge transfer होता है, एक्चुअल कांटेक्ट की जरूरत है। कंडक्शन, कंडक्शन में similar type of charge transfer होता है और जहां पे फिर से कांटेक्ट की जरूरत है। इंडक्शन में देखा जाए तो इंडक्शन में कांटेक्ट की जरूरत होती नहीं है बेटा, एक ऑब्जेक्ट मेरा चार्ज होना चाहिए, दूसरा ऑब्जेक्ट मेरा अनचार्ज होना चाहिए। अगर मैं उसे नजदीक लेके जाता हूं तो वहां पे इंडक्शन प्रोसीजर होती। तो हमने चार्जिंग मेथड्स देख लिए, हमने properties of Charges को भी समझने की कोशिश की। properties of Charges में और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे प्रॉपर्टी कौन सी थी, तो वो बेटा थी कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। अगर मुझे कंजर्वेशन कराना है तो मुझे सिस्टम को आइसोलेट करना पड़ेगा, तब जाके ही मैं कंजर्वेशन कर सकता। तो देखना बेटा, ये सारी चीजें आज के लेक्चर में हमने सीखी है। I hope आप लोगों को ये आज का लेक्चर अच्छी तरह से समझ में आया। ध्यान से देखना, अच्छी तरह से समझने की कोशिश करना, और किसी को कुछ डाउट हो तो बेटा आप डायरेक्टली कमेंट सेक्शन में डाउट पूछ सकते हो, या फिर अपना जो डाउट इंजन है वहां पे भी आके आप डाउट पोस्ट कर सकते हो, और ये डाउट इंजन रहेगा बेटा ऐप में। ओके, ठीक, तब तक के लिए बेटा thank you, धन्यवाद। फिर मिलेंगे अगले लेक्चर में इसी चैप्टर के। Thank you very much.